कि नुटकों मैं जयाल सु आज मैं आपको बताने वाली हूं इस टाउन्श teammates के बारे में में सो चले these में बताते हैं इसके बारे में बात करते हैं let me sit first most of the township areas जो होते हैं वह बहुत जादा वहाँ पर हर्याली बहुत रहती है cleanliness बहुत रहती है तो मैं currently यहाँ पर हूँ उडिसा के उतकल ऐलमुनिया प्लान कियाने के हिंडाल को का जो तो यहाँ के बारे में बताओ ना तो बेसिकली जो भी township areas बनते हैं वो गाओं को आसपास गाओं के जो जंगल रहते हैं उन्हीं वही पर मतलब डेवलप के जाते हैं तरीके क्योंकि प्लांट हमेशा इंड और आउटर एरिया में ही बनते हैं जो गाओं था यहाँ के पास मे काम रहे होंगे यहाँ पर और आज की डिट में बहुत बड़ी शॉप बन के लिए मैं आपको नेक्स ब्रॉब में ज़रू शेर करूंगी विकरस मैं एक दिन गही थी और मैंने टिक्री मार्केट पुरा एक्स्प्लोर किया है तो जो पहली कॉलोनी जहां पर मैं करंटली र कि बहुत ही स्पीड में हमने काम किया है मतलब फटा-फट से हमें कम्प्लीट करना दर था ना कि कहीं काओं के लोग स्ट्राइक में कर दिया फिर रोक ना लगाते इस चिसका बहुत डर था विकरस प्लांट भी बनने में लोगों ने कई बार यहां के लोकल लोग हैं उन ल दूसरी कॉलोनी बनी है तो फिर दूसरी कॉलोनी यहां से सिक्स किलोमेटर की दूरी पर है वहां पर दूसरी कॉलोनी को बनाए गया वहां पर बेसिकली फिर सब कुछ बनाए गया जो जो कुछ यहां बनने वाला था वो सारा कुछ बनाए गया जैसे कि शॉपिंग कॉंप मंदिर है, और अडिटोरियम है जिसमें कि यूनों सारे डांस प्लास, गेम्स, रोम और लाइब्रेरी, जिन गे सारी फैसिलिटीज है, शॉप यहां सब जरूरी एसेंशल चीजें ले सकते हैं, और इसके अलावा आपको अगर ग्रॉसरी आइटम लेना बहुत कुछ लेना सम सकते हैं, तो यहां से सक से मिटर की डिस्टेंस पर है, तो वहां एक अच्छा मॉल बन गया है, जहांपे कि आप सिर्फ यूनों, इस जिस लाइक मॉल के शॉप ही है, जहांसे कि आप हर एक चीजे ही बेसिकली ले सकते हैं, और एक आद खाने पीने के आइटम के लिए एक रेस्टों टाइक का है, यहां पर अपको 24 आवर्स पानी मिलता है, बजली मिलती है, पार्किंग की सुविधा दी गई है, कि सडके कैसी है, कितने स्पीड में आप गाड़ी चला सकते हो, यह सारी चीज़े मैंने क्याप्चर करी है, जिब हम इगनिंग वाग पर जाते हैं, तब ही मैंने कुछ क्लिप शूट कर ले था, वो मैं आप सब के साथ शेयर करूगी, यहां की मैं जिम अरिया में गई थी, तो वहां पे कौन-कौन से टूल से, कौन से मशीने हैं, वो भी मैं आप सब के साथ शेयर दोंगी, इसी वीडियो में, लाइब्रेरी भी बन थी, क् कि मैं इवनी में 7.30 के राओं गई थी, जो मैंने सचा आप सब के साथ एक इंट्रो शेयर कर दू, और बता दू कि बेसिकली मैं इस टाइम पर कहां पर हूं गोरी सामिय, और यहां की सड़के, और यह है कॉलोनी, और सारी चीज़ा मैं डिटेल में दिखाऊंगी, अभी ब प्विव दिखा रही हूं और सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे मंदर से, तो सबसे पहले हम आपको मंदर के दर्शन कराती हूं, so let's go! तो यह है यहां की टाउंशिप का मंदर, तो यहां पर एक मंदर नोवापारा में है, और एक मंदर जो है आपको ओशापारा में भी मिल जाएगा, तो सेम मंदर का कॉंसेप्ट ऐसा ही है, शिर जी का यह मंदर है, सबसे बाहर आपको तो नंदी की प्रतिमा देखने को मिलती है बड़ी सी और उसके बाद अंदर पूरा शिव परिवार है, यह है हमारे टाउंशिप का मंदर, तो यह हैं भगवान शंकर भूले मात यहां पर आप मंदर में दिया जो है वो जलाना अगर चाहें तो आप पंडिची को दे सकते हो और वो दिया जला देंगे आपको अंदर जाने के अनुमती नहीं है आप बाहर यहां पर खड़े हो करके आर्टी में सम्मेलित हो सकते हैं यह हैं गडपती भगवान यह हैं कार्थिक महाराज और यह हैं गौरिमा अभी मंदिर में कुछ काम चल रहा था अभी दो दिन दिन पहले से स्टार्ट हुआ है कुछ अभी टाइल्स और पत्थर वगएरा जो आउटर एरियास में लग रहे थे तो इसलिए थोड़ा सा कुछ समानमान बिख रहा था अधर्वाइस मंदिर बहुत ही ज़्यादा सुन्दर है बहुत ही ज़्यादा सुन्दर नकाशी की गई है तो मंदिर मुझे काफी ज़्यादा अच्छी लगी और काफी बड़े स्पेस्ट में बनाए गई है मंदर यह है हमारे टाउन्शिप का टेंपल जो कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं और सामने जो है वो सामने चान निकला है और यह है मंदर चलो अब मंदर से आगे निकल कर हम पहुंचते हैं गेस्ट हाउस एरिया में यहाँ पर जो भी ट्रेनीज आते हैं यहाँ फिर जो भी गेस्ट आते हैं यहाँ पर उनके लिए यह गेस्ट हाउस की फैसिलिटी अवलिबल है यह सारे जो हैं वो गेस्ट रोंस है और यहाँ पर इधर साइड में आपकी सारी grocery shop है जो कि currently I don't know why बन थी बस सबजी की shop खुली हुई थी और बाकी सारी shops बन थी यह हमारे township का guest room जहागी बेसिकली जो trainees आते हैं वो हमें सब quarters में रहते हैं उपर भी है second floor और यह है छोटा सा डाइनिंग एरिया यह है छोटा सा डाइनिंग एरिया यू कन सी अ मिनी रेस्टरान यहाँ पर आप food items आकर के enjoy कर सकते हैं और यह है और यह है वेटिंग एरिया जहां पर के आपको बिर्ला जी की फोटोस देखने को मिल जाएंगी यह हैं कमार मंगलं बिर्ला इस तरीके से इनकी पिक्चर लगी हुई है कि अब इस चलो विदर से बाहर निकलते हैं और आपको और चीज़े दिखाते हैं और एक चीज़ अगर मैं आपको यहां की पता हूं तो यहां पर ग्रीनरी बहुत है डेकोरेशन बहुत किया गया है अब प्लांट से इस तरीके से कमने लगाए गये हैं लिए और यह है यहां का चल्डरन्स पार्क अंदर बहुत सारी जूले हैं एक्सरसाइजिंग टूल्स हैं बट करेंटली यह बंद है यहां भी कुछ रेनोवेशन चल रहा है और विंटर का भी टाइम चल रहा है इसलिए शायद बच्चे यहां पर खेलने नहीं आ रहे हैं बट समर के टाइम में बहुत जादा यहां भीड रहती हैं आपको मौका ही नहीं मिलेगा किसी राइट पर बैखने का अब मैं यहां से चलते हूं वह आप मंदिर देख रहे हैं सामने और यह मैं आपको पार्क के अंदर का व्यू दिखा रहे हैं धर जाली से चलिए अब आगे बढ़ते हैं और यह जो आप बड़ा सा ग्राउंड देख रहे हैं यह बेसिकली हिली पैड है जो यहां के ओनर है अगर वो कभी आना चाहें तो उनके लिए बनाएगा है यह फैसिलिटी बट यहां पर लोग क्रिकेट खेलते हैं बहुत एंजॉय करते है इस फिल्ड में क्योंकि यह काफी बड़ा सा है तो एक अच्छा स्पेस है लोगों के गेम खेलने के लिए तो यहां पर बहुत सारे लोग इवनिंग टाइम में ऑफिस आने के बाद लोग यहां पर क्रिकेट एंजॉय करते हैं यह देखें यह कदम का पेड है मुझे भी न इस तरीके से साइथ में पूरे पेड लगाए हुए है यहां पर तो चलिए अब आप यहां की रूट्स देखिए और कॉलोनी देखिए यहां आप 20 किलोमेटर पर आओर की स्पीड से ही गाड़ी चला सकते हैं से जादा स्पीड में आप गाड़ी नहीं चला सकते हर ज़ग तो कर दो हम एे लगी लाओ यहां है तो चलिए अब चलते हैं और वहां मैं दिखाती हूं कि क्या क्या फैसिलिटी अबलेबल है तो सबसे पहले है यह चेस और क्यारम का रूम वहां पर आप चेस और क्यारम खेल सकते हैं उसके बाद यह लाइबरी जो कि क्लोज हो जुकी थी क्योंकि मैं 7.30 पर गई थी और इवनिंग टाय में लाइबरी क्लोज कर देते हैं एक म्यूजिक रूम था वो भी ख्लोज था विकर उसमें कुछ म्यूजिक के इंस्ट्रूमेंट पड़े हुए थे इसलिए उसको भी लॉक कर दिया था यह है डान्स फ्लो तो यहां पर डान्स प्रक्टिस के लिए यहां के जो एंपलॉईज हैं वो आते हैं एंपलॉईज काफी अच्छा लगा पिकरस मैंने दिखा है कि बड़े शहरों में भी जहां पर डान्स कोचिंग चलाते हैं कुछ इसी तरीके का सेट अप रहता है और अब हम आ गए हैं जिम एरिया में सो सबसे पहले मेरी नजर जो है वो ट्रेडबल पर ही गई और मैंने स्टार्ट करके स्टार्ट भी कर दिया वॉकिंग करना और ट्रेडबल के बाद यहां पर बहुत सारी यह नो मशीने हैं जिनके बार में तो मुझे पता भी नहीं था जो यहां के ट्रेनर है अगर मैं उनसे पूछ हूं तो मुझे काफे कुछ चानने को मिलेगा चली जो कुछ भी है वो मैं कर अ कर दो त। कर दो कर दो सो यह था यहां का जिम सो बेसिकली यही सारी चीज़े हैं यहां पर जो मैंने आप सब के साथ शेयर करी यह है कॉलोनीज कॉलोनीज में भी 2-3 व्लॉक्स पटे हुए E-type, F-type इस तरीके से I hope you all enjoyed this vlog तो मैंने सचा क्यों नहीं शेयर करूं कि मैं इस टाइम करंटी कहां पर हूँ ओडी सामी इसलिए यह व्लॉक बेने बनाया So I hope कि आपको पसंद आया होगा और अगर आपको सच में अच्छा लगा तेन प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल तिल देन तेक केर और बाबाई